नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कुछ और अपडेट्स हैं आपके लिए तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, कुछ और जो है डाउट्स आपके क्लियर होने वाले हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। तो कई के द्वारा कुछ और कोर्सेज के रिजल्ट आज डिक्लेयर किए गए, तो जो भी संबंधित कोर्स के छात्र हैं वो एक बार अपना रिजल्ट चेक जरूर कर लें। और आज की वीडियो थोड़ा सा डिले इस करके ही कुछ जो मटेरियल ढूंढ रहे थे वो मटेरियल जो है काफ़ी लेट मिला, जिसके कारण जो है वीडियो लेट है, जिसमें कि आपको कुछ प्रूफ जो है कंपेयर करके दिखाएंगे। तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। इसके अलावा कुछ और कोर्सेज की डेट शीट जारी की गई है, पीजी कोर्सेज की नॉन सीबीसीएस स्कीम वाले जो कोर्सेज हैं उनकी डेट शीट जारी की जा चुकी हैं। और डेट शीट के मामले में कुरुक्षेत्र ने आज शतक पूरा कर लिया है। B L L B honours, B B L L B honours first semester, इसके अलावा जो अदर कोर्सेज हैं एम ए के अलग अलग स्ट्रीम्स हैं, psychology, public administration, administration, English, Hindi, M S C computer science, M C A, काफ़ी सारे कोर्सेज की डेट शीट आज आ चुकी हैं, साइट पर अपलोड हो चुकी हैं। काफ़ी सारे कोर्सेज की थर्ड सेमेस्टर की है, कुछ एक की थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर की भी है। M A, M S C, M com, M S W, काफ़ी सारे कोर्सेज की डेट शीट आ चुकी हैं non C B C S scheme वाले कोर्सेज की, जिनके एग्जाम्स फरवरी मार्च में कंडक्ट होने हैं। और अभी भी जो संशय बना यूजी एग्जाम्स के मोड को लेकर, तो उसको लेकर जो आपको कुछ कंपैरिजन करके दिखाने वाले हैं, उससे भी आप जो है थोड़ा सा अंदाज़ा खुद भी लगा सकते हैं। लेकिन तैयारी आपकी होनी चाहिए दोनों तरीक़ों से, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, आप अपनी तैयारी ना छोड़ें। तैयारी अगर आप छोड़ेंगे, पढ़ना छोड़ेंगे तो उसमें आपका लॉस हो सकता है। और अभी इंतज़ार किया जा रहा है BTech के थर्ड सेमेस्टर और फर्स्ट फर्स्ट सेमेस्टर की डेट शीट का। और देखने को ये भी मिल सकता है कि जो थर्ड और फर्स्ट के री के एग्जाम्स है वो साथ में ही अगर कंडक्ट करवाए जाते हैं तो मोड जो रहेगा दोनों का सेम ही मोड रहेगा जो अभी एग्जाम कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। और प्राप्त जानकारी के अनुसार जो सूत्रों के हवाले से जो खबर मिली है, एक इनपुट छोटा सा ये भी मिला है, अभी ये फाइनल नहीं है, तो ये भी हो सकता है कि जो अप्रैल तक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाने हैं वो लगभग जो है ऑनलाइन मोड में ही कंडक्ट करवाए जाने की संभावना है। अब ये संभावना कब तक पूर्णतया पूर्ण सूचना में तब्दील होगी या इसमें कुछ फेरबदल होगा वो आपको बता दिया जाएगा। अगर सबके एग्ज़ाम ऑनलाइन कंडक्ट करवाए जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर इसमें कुछ फेरबदल किया जाता है तो स्टूडेंट्स तैयार हैं, फिर विरोध करने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन जब तक जो है फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता आप तैयार आप अपनी तैयारी जारी जरूर रखें, अपनी पढ़ाई ना छोड़ें। और इसके अलावा जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, जिनके शुरू होने वाले हैं, डेट शीट आ चुकी हैं, तो उनके रोल नंबर जो है एडमिट कार्ड पोर्टल पर अवेलेबल करवा दिए गए हैं, जैसे कि B architecture seventh semester, B pharmacy fifth new seventh, M tech E C E first semester, M tech E C E third semester, C S C third semester, इसके अलावा BTech के रीअपियर के तो अलग अलग कोर्सेज के admit card roll number site पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा जो जानकारी जो आपको कंपेयर करके दिखाने वाले हैं, जिससे कि आपका थोड़ा सा डाउट जो है वो दूर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो डेट शीट अभी भी जारी की गई हम आपको कंपेयर करके दिखा रहे हैं जो अवेलेबल हुई है और जो यहाँ पर अभी नई डेट शीट, तो ये B Com third semester general honours and vocational जो एग्जाम्स होंगे छब्बीस फरवरी से, उसके लिए जो टाइमिंग है अभी डेढ़ बजे की है, एक बजकर तीस मिनट शाम को इवनिंग सेशन में। तो एग्जाम छब्बीस फरवरी से शुरू होंगे। और इसमें जो नीचे नोट डाला गया है यूजी कोर्सेज की सभी डेट शीट में कि आपने पेपर अटैम्प्ट करने से पहले ये देख लेना कि आपको क्वेश्चन पेपर सही मिला है या नहीं मिला है, बाद में आपकी नहीं सुनी जाएगी अगर आपने गलत क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट कर लिया तो। लेकिन जो ऑफलाइन एग्ज़ाम होते थे उसमें ये लिखा होता था कि आपने ये देखना है पेपर करने से पहले कि आपको क्वेश्चन पेपर सही मिला है या नहीं मिला है। अगर आपको क्वेश्चन पेपर गलत मिला है तो उसकी जो कंप्लेंट है उसके बारे में जो भी आपके निरीक्षक हैं आपने उनको सूचित करना है। अगर आप गलत क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करेंगे तो आपकी नहीं सुनी जाएगी। ऑफलाइन एग्जाम्स में जो नोट लिखा होता है डेट शीट के साथ वो ये लिखा होता था जो हमने आपको बताया। और जो ऑनलाइन एग्जाम्स कंडक्ट हुए थे, जैसे कि इसमें एक नोट और था कि अपनी हैंड राइटिंग में करना है अदरवाइज यूएमसी बन जाएगी, तो वो नोट हटा दिया गया। और उसी के आधार पर जो है काफ़ी सारे जो है अजम्पशंस लगा के बैठे हैं कि एग्जाम्स ऑफलाइन होंगे। तो अभी कंपेयर करके आपको दिखा देते हैं, वो एक पॉइंट हटने से इतना कुछ खास फर्क पड़ने वाली बात नहीं है। जो ऑफलाइन एग्जाम की गाइडलाइंस, जो नोट्स जो है डेट शीट में मेंशन होते थे वो आपको दिखा देते हैं। तो ये B Com third semester general honours and vocational exams जो उन्नीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस में जो एग्जाम कंडक्ट हुए थे, टाइमिंग इनकी मॉर्निंग की साढ़े नौ से साढ़े बारह बजे तक मॉर्निंग सेशन में जो एग्जाम कंडक्ट हुए थे, तो उसमें जो डेट शीट थी देखिए उन्नीस नवंबर से एग्ज़ाम, और इसमें जो इंस्ट्रक्शंस मेंशन थी, जो नोट मेंशन थे, तो देखिए इसमें तीन इंस्ट्रक्शन मेंशन की गई थी, जैसा कि हमने आपको पहले भी कंपेयर करके दिखाई है। BTech की डेट शीट जो ऑनलाइन एग्जाम हुए थे उनकी, और जो प्रीवियस जो ईयर्स में एग्जाम हुए थे ऑफलाइन, उनमें जो है सेम जो गाइडलाइंस हैं, जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो दी गई थी। और BTech वालों में भी सेम थी, और ये तो बी कॉम के हैं, बी कॉम वालों में भी सेम गाइडलाइन दी गई थी। तो यहाँ पर जो गाइडलाइन दी गई है, जैसे कि आपको बताइए, क्वेश्चन पेपर मिले, इसको आंसर करने से पहले देख लेना है कि जो सप्लाई किया गया करेक्ट क्वेश्चन पेपर मिला है उसको। क्वेश्चन पेपर अगर करेक्ट नहीं है, they should bring the same to the notice of the invigilator. तो निरीक्षक को बताना है कि जो आपका पेपर है वो गलत आपको दिया गया, वो आपको सही पेपर देंगे। अगर आप बाद में बताएंगे जब आपने पेपर शुरू कर दिया, आंसर लिखना शुरू कर दिया, तो आपकी जो है नहीं सुनी जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स अलाउड नहीं है, एक्स्ट्रा आंसर शीट नहीं दी जाएगी। तो ये एक और मेन पॉइंट जो, जो था ऑफलाइन एग्जाम्स का कि एक्स्ट्रा आंसर शीट आपको नहीं दी जाएगी। तो ये तीन पॉइंट देखने को मिलते थे, लेकिन जो अभी ऑनलाइन एग्जाम हुए थे या अभी हो रहे हैं उनमें जो है ये पॉइंट देखने को नहीं मिल रहे हैं। इनमें सिर्फ एक ही पॉइंट कॉमन है कि आपने ये देख लेना है क्वेश्चन पेपर सही मिला है या नहीं मिला है। अगर नहीं मिला है तो बता देना है, अगर आप गलत क्वेश्चन पेपर लेकर उसको अटैम्प्ट करेंगे तो आपकी नहीं सुनी जाएगी। और जो एक पॉइंट था इसमें अपनी हैंड राइटिंग में करने वाला वो हटा दिया गया। तो इससे जो आपका डाउट भी क्लियर हो गया। अभी सभी तरफ जो है यही आसार लगाए जा रहे हैं जो एग्जाम्स है वो ऑनलाइन कंडक्ट करवाए जा सकते हैं, लेकिन अभी तक फाइनली बताया नहीं गया है KUK द्वारा कि एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। फिलहाल आप सभी अपनी तैयारी जारी जरूर रखें, जो भी मोड होगा ऑनलाइन का ऑफलाइन का वो आपको बता दिया जाएगा। आप सभी अपनी तैयारी जारी ज़रूर रखें। और अभी अगर हम इस अंदाजे के आधार पर बात करें तो एग्ज़ाम जो ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाए जाने की और जो है इशारा हो रहा है, लेकिन अभी तक जो है यूनिवर्सिटी ने अपना मुंह नहीं खोला है कि एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। अब देखना है कि कभी कब जो है यूनिवर्सिटी अपने पेटारे से जो है ये आंसर निकालेगी एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। फिलहाल आप सभी अपनी तैयारी जारी ज़रूर रखें, जो भी मोड रहेगा वो आपको बता दिया जाएगा। इसके अलावा जो पीयू के एग्जाम्स है उसको लेकर भी अपडेट आ चुकी है। पीयू ऑनलाइन एग्जाम लेगी, डीयू भी ऑनलाइन एग्जाम लेगी। तो जैसे पहले डीयू ने ऑनलाइन एग्जाम लिए थे, केयू ने भी लिए थे, KUK की कॉपी करके पीयू ने एग्जाम लिए थे। अभी पीयू ने पहले ही बता दिया कि एग्जाम्स जो वो ऑनलाइन लेने वाले हैं, जो ओल्ड सेमेस्टर के एग्जाम्स है जो फरवरी में लिए जाएंगे पीयू के, वो चाहे अफिलिएटेड कॉलेज के हों, चाहे इंस्टीट्यूट्स के हों, चाहे यूटीडी के हों, पीयू के, वो ऑनलाइन ही एग्जाम होने वाले हैं। तो उसको देखते हुए कहीं ना कहीं इसका असर KUK पर भी देखने को मिल सकता है। लेकिन KUK अभी जो है फाइनल डिसीजन ऑनलाइन ऑफलाइन का नहीं बता रही है, तो उसका रीज़न आपको बता दिया गया कि ये भी है कि अगर बता दिए कि ऑनलाइन होंगे तो छात्र पढ़ना छोड़ देंगे, सभी मस्ती मारना शुरू कर देंगे, और अगर ये कह दिए कि ऑफलाइन है तो छात्र जो है थोड़ा सा टेंशन में आ जाएंगे। तो इसी कारण जो है कहीं ना कहीं एक पॉइंट ये भी है कि अभी तक फाइनल बताया नहीं गया और अभी जो है मीटिंग्स में भी फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया कि एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे ऑफलाइन होंगे। तो ये आने वाले वीक्स में आपको देखने को मिल जाएगा फाइनल डिसीजन भी कि एग्जाम्स किस मोड से कंडक्ट करवाए जाएंगे। फिलहाल जो आपका एक डाउट था डेट शीट वाला, उसके पॉइंट के आधार पर आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। और इसके अलावा जो पीयू की कुछ एक डेट शीट है वो एक इंस्टा अकाउंट पर भी शेयर की गई थी। KUK ने जैसे कि नोटिस जारी किया था जो एग्जाम फार्म भरे जाने हैं एडिशनल के, रीअपियर के या इंप्रूवमेंट के, उसकी लास्ट डेट जो है पंद्रह फरवरी तक एक्सटेंड कर दी। तो एक पॉइंट ये भी है अगर एग्जाम ऑफलाइन ना होते तो ये एग्ज़ाम अगर ऑफलाइन होते तो ये डेटें एक्सटेंड करने का मामला नहीं देखने को मिलता। पिछली बार भी डेटें एक्सटेंड की गई थी, एग्जाम ऑनलाइन लिए गए थे, तो इस बार भी यही देखने को मिल सकता है। बाकी देखना है कि यहाँ पर फाइनल डिसीजन क्या रहेगा यूनिवर्सिटी का, एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। पंद्रह फरवरी तक अभी जो है डेट बढ़ा दी गई है, तो अगर किसी ने अभी तक एग्जाम फॉर्म नहीं भरे, किसी का रीअपियर का एडिशनल या इम्प्रूवमेंट का है तो वो भर सकते हैं। तो पीयू की भी ये अपडेट आ चुकी है कि जो जितने भी यूनिवर्सिटी पीयू पीयू और इससे अफिलिएटेड कॉलेजों में यूजी पीजी के स्टूडेंट्स के ओल्ड सेमेस्टर के एग्जाम ऑनलाइन होंगे। पंद्रह फरवरी को होने जा रहे इन एग्जाम के लिए पीयू ने डेट शीट और गाइडलाइन दो से तीन दिन के बीच अपलोड करने का फैसला लिया। पीयू के जो फाइनल जो गाइडलाइंस होंगी वो आने वाले दिनों में देखने को मिल जाएंगी। ये हरियाणा ये जानकारी हरियाणा न्यूज़ लाइव की तरफ से शेयर की गई है। और इसके अलावा डीयू का भी ये कहना है कि जो एग्जाम्स हैं वो ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाए जाएंगे। छात्रों के साथ या उनके स्वास्थ्य के साथ, भविष्य के साथ जोखिम नहीं लेना चाहते, अभी ऑफलाइन परीक्षा करवाने का जोखिम नहीं लेना चाहता डीयू, तो कहीं ना कहीं जैसे KUK द्वारा पहले छात्रों की समस्याओं को ध्यान में, स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए एग्जाम्स ऑनलाइन कंडक्ट करवाए जाते थे, तो कहीं ना कहीं ये जो है पॉइंट इस बार भी देखने को मिलेगा। अब देखना है कि ये मिलने वाला चांस कितना होता है, क्या KUK कंसीडर करेगी या नहीं करेगी। फाइनल जो मीटिंग होगी उसके बाद ही ये बात सामने आएगी कि एग्ज़ाम्स का मोड क्या रहेगा, ऑनलाइन रहेगा या ऑफलाइन रहेगा। तो इसको लेकर जो है आपको वेट करना होगा, आने वाले वीक्स में जो है इसकी फाइनल कंफर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। फिलहाल आप सभी अपनी तैयारी जारी ज़रूर रखें। और गणतंत्र दिवस पर 700 जवान होंगे तैनात। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के सेकंड गेट पर बैरिकेड उतारते कर्मचारी। तो जो भी अपडेट्स रहेंगी एग्जाम्स के मामले, तो इसके अलावा एमडीयू द्वारा शेड्यूल जारी किया है, जो schedule of terms and vacation to be observed by the UTD, MDU CPS Gurugram and college affiliated to MDU running UG and PG and other professional courses semester system वाले except B Ed, M Ed, B Tech, B Arch, M Arch, M Tech program को छोड़ के 2020-21 के लिए। तो ये बताया कि जो teaching टर्म है ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए, न्यू स्टूडेंट्स के लिए, एग्ज़ाम्स कब होंगे ओल्ड सेमेस्टर के ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए, न्यू स्टूडेंट्स के लिए, इवन सेमेस्टर की teaching टर्म क्या रहेगी, पहले यूजी कोर्सेज की बताई गई है, फिर पीजी कोर्सेज की बताई गई है teaching term exam odd semester के, फिर उसके बाद teaching term exams even semester के। तो कहीं ना कहीं जो बाकी यूनिवर्सिटियाँ वो भी इसी बात को ध्यान में लेकर चलेंगी और इसकी जो कॉपी है वो सभी यूनिवर्सिटी को भेजी गई, चाहे वो KUK हो, CRSU हो, BPS महिला महिला विश्वविद्यालय खानपुर कला सोनीपत हो, CRSU हो, CBLU हो, गुरुग्राम यूनिवर्सिटी हो या फिर IG हो, तो इन सबको भेजी गई है। DHE को भी भेजी गई है इसकी कॉपी। तो कहीं ना कहीं इसके साथ तालमेल रखते हुए बाकी सारी यूनिवर्सिटियाँ भी काम करने वाली हैं और कुछ ना कुछ जो है कुछ और अपडेट जो है यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से देखने को मिल जाएंगी। फ़िलहाल जो है एग्ज़ाम्स के मामले में जो है फाइनल अपडेट अभी आनी बाकी है, फाइनल डिसीजन लिया जाना बाकी कि एग्जाम्स ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। आप सभी अपनी तैयारी जारी ज़रूर रखें, जो भी अपडेट होंगे आपको बता दी जाएंगी। ग्रुप अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ऐसी अपडेट पाते रहने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और आपसे बार बार यही आग्रह किया जाता है कि आप अपनी तैयारी जारी जरूर रखें। अभी आप ये मान के पढ़ाई ना छोड़ेंगे एग्जाम्स ऑनलाइन ही होने, अभी जो है फाइनल डिसीजन आना बाकी है, तो जैसे ही आएगा वो आपको बता दिया जाएगा। ऐसी अपडेट पाते रहने ऐसी ही अपडेट पाते रहने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।